हेलो फ्रेंज आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल सोशल लाइफ में आप देख रहे हैं हमारी स्पेशल सेरीज जिसका नाम है शोनार बंगला और यह है एपिसोड 13 इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बंगलादेश और पाकिस्तान की एकोनॉमी के बारे में तो दोस्तो यह दोस्तो मयू आहान आप देख रहें सोशल लाइफ वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो एक बड़ी मशूर कहावा थे कभी कभी जंग आप अपनी महनत से नहीं दूसरे की गलती से भी जीच जाते हो तो यहां पर कुछ आईसाई सीन है तो सबसे पहले हम बात करते हैं ब बंगलादेश ने GDP per capita nominally में पाकिस्तान को overtake कर लिया है और 2018 में बंगलादेश का GDP per capita 1754 दॉलर है जबकि पाकिस्तान का GDP per capita 1640 है और यह जो ग्याप है दोस्तो वो बढ़ता रहेगा इसका दो में रीजन है पहला रीजन यह है कि बंगलादेश की एकनॉमी पाकिस्तान से ज कंट्रोल बंगलादेश ने अपनी population को भूध अच्छे से कंट्रोल कर लिया है और 2016 में बंगलादेश ने 2.1 replacement level को achieve कर लिया है और बंगलादेश का population growth जो है 1.1% है जबकि इंडिया का 1.2 है और पाकिस्तान का population growth जो है 2.2 है इसी कारण जो GDP per capita का जो gap है वो बढ़ता और बंगलादेश की GDP per capita पाकिस्तान से जाधा रहेगी तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं GDP के बार में तो सबसे पहले दोस्तों GDP को local currency में count किया जाता है फिर count हो जाने के बाद GDP को international currency यानि US dollar से compare करके standard value दी जाती है अब देखते हैं पाकिस्तान का GDP 2017 में पाकिस्तान का GDP था 31,692 billion rupees और पाकिस्तान की currency value टी 105 rupees इन दोनों को जब हम divide करेंगे दोस्तों तो हमें पता चलता है पाकिस्तान का GDP जो है 305 billion dollars और दोस्तों 2018 में पाकिस्तान का GDP growth rate 5.8 था उसी इसाब से पाकिस्तान का GDP local currency में होता है 34,396 billion rupees और पाकिस्तान का currency value थी वो थी 115 rupees अगर हम इन दोनों को divide करते है तो हमें पाकिस्तान का 2018 का GDP मालूम होगा वो है 297 billion dollars तो दोस्तों 304 billion dollar 2017 में था लेकिन 2018 में ये 297 billion dollar हो चुका है इसका एक बड़ा कारान यह है दोस्तों की पाकिस्तान की currency तेजी से devaluet हो रही है और अगर हम जून 2018 में पाकिस्तान की currency value देखते है तो व है 122 रुपीज अगर हम इस currency value को पाकिस्तान की 2018 की GDP यानी 34,396 billion रुपीज से divide करेंगे तो 2018 का पाकिस्तान का GDP 282 billion dollars आएगा क्यूंके दोस्तों 2018 में पाकिस्तान की GDP 34,396 billion रुपीज है लेकिन पाकिस्तान की currency value 122 रुपीज है जून 2018 के हिसाब से इसी कारण पाकिस्तान की GDP 2018 की 282 billion dollar होगी जबकि बंगलादेश की GDP 2018 की 285 billion dollar है दोस्तों जो भी आकड़े हमने आपको यहाँ बताया है वो quarter 1 के results है और quarter 2 में ऐसा expect किया गया है कि पाकिस्तान की GDP और decline होगी क्यूंकि उनकी currency value टेजी से decline हो रही है आप इस GDP के बारे में economy of Pakistan सर्च करके Wikipedia के पेच पेच देख सकते हो और पाकिस्तान की government website है Pakistan Bureau of Statistics यह data उसने भी release किया है उसका link हमने description में दिया है आप जाकर उस website पे यह information देख सकते हो दोस्तों जब हम बंगलादेश की बात करेंगे तो लोग अक्सार बंगलादेश को एक underdeveloped country समझते है लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है जिसी इसी development के कारण आगे बंगलादेश की economy और अच्छे से grow हो सकती है तो दोस्तों आप इस वीडियो के बार में क्या सूंस थे है और आपको यह वीडियो कैसा लगा नीचे हमें comment में बताइए वीडियो आपको अच्छा लगा तो like कर दीजे अगर आपने अभी तक हमारे चैन